ओम शांति। आज 8 फरवरी 2022 के बाबा के अनमोल मधुर महावाक्य सुनेंगे। आज की मुरली में बाबा पढ़ाई का महत्व बताते हैं। बाबा कहे, इस दुनिया के अंदर भारत से कई लोग विदेश पढ़ने जाते हैं, लेकिन ये कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ बड़ी बात है जो पढ़ाने वाला स्वयं कितना दूर देश से आते हैं हम बच्चों को पढ़ाने। तो बाबा कहे तुम बच्चों को पढ़ाई का कद्र होना चाहिए और इसीलिए पढ़ाई को कभी मिस नहीं करना है। हर श्रीमत को अच्छी तरह से पालन करना है। साथ ही साथ बाबा कहे गली गली में सेंटर खुलना चाहिए ताकि किसी को भी पढ़ने में कोई दिक्कत न हो, पढ़ाई अच्छी तरह से पढ़ सके, क्योंकि अंत तक हर एक को बाप का संदेश जरूर मिलना ही है। तो ऐसी कोई दुनिया में यूनिवर्सिटी नहीं देखी जहां पढ़ाने वाला बहुत दूर से आता है सभी बच्चों को पढ़ाने के लिए। साथ ही बाबा कहे तुम बच्चों को अभी नई दुनिया में चलना है, तो जो बाप की श्रीमत है उस श्रीमत पर अमल करना चाहिए, तभी तुम नई दुनिया के मालिक बन सकेंगे। अच्छा, इस पढ़ाई में क्या पढ़ाया जाता है? बाबा कहे तुम बच्चों को लक्ष्य दिया जाता है लक्ष्मी नारायण बनना है, तो उसके लिए आत्म अभिमानी बनने का पूरा पुरुषार्थ करना है। दुनिया में लोग जितना भी पढ़ते हैं देह अभिमान बढ़ता जाता है, लेकिन यहाँ की पढ़ाई पढ़ते पढ़ते आत्म अभिमानी स्थिति हमारी बनती जाती है। तो सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य। ओम शांति। मीठे बच्चे, एक बाप ही है जिसकी अपरंपार महिमा है। बाप जैसी महिमा और किसी की भी हो नहीं सकती। आज की मुरली से प्रश्न है, तुम बच्चों को इस पढ़ाई का बहुत बहुत कद्र होना चाहिए। क्यों?
उत्तर है, क्योंकि तुम सारे कल्प में एक ही बार, बाबा कहे क्यों कदर होना चाहिए? क्योंकि सारे कल्प में एक ही बार बाप परमधाम से पढ़ाने के लिए आते हैं। मनुष्य पढ़ने के लिए भारत से विदेश जाते हैं, यह कोई बड़ी बात नहीं। यहाँ तो पढ़ाने वाला कितनी दूर से आता है, तो बच्चों को पढ़ाई का बहुत कदर होना चाहिए। थोड़ी दिक्कत भी हो तो हर्जा नहीं। तुम्हारे स्कूल गली गली में बनने चाहिए, नहीं तो इतने सब पढ़ेंगे कैसे? बाबा का परिचय तो सबको मिलना है जरूर। ओम शांति। मीठे मीठे बच्चे कहते हैं, ये कौन है? यह कोई साधु संन्यासी मनुष्य तो नहीं है, यह तो और चीज है। मनुष्य को तो झट पहचान ले, फलाना साधु संन्यासी है। नाम लेकर कहेंगे फलाना महात्मा है। यह सिर्फ बच्चे जानते हैं। बच्चा कहा जाता है किसको? आत्मा को। आत्मा ही सब जानती है, शरीर नहीं। आत्मा ही कहती है ये फलाना है, ऑर्गन्स द्वारा जानती है। अगर आत्मा न हो तो यह आंखें काम न कर सके। सब कुछ आत्मा ही जानती है। अभी तुम बच्चों को आत्म अभिमानी बनाया जाता है। इस स्कूल में बाबा कहे, इस पढ़ाई में तुम बच्चों को आत्म अभिमानी बनाया जाता है। आत्मा कहती है इन कर्मेंद्रिय से फलाना कर्तव्य करता हूं। वास्तव में आत्मा को मेल कहा जाएगा, फीमेल नहीं। मेल है क्योंकि हम सब भाई भाई हैं। तो इस पढ़ाई की दूसरी विशेषता, पहली विशेषता आत्माभिमानी बनना है, दूसरी विशेषता कि यहाँ सब भाई भाई पढ़ते हैं, फीमेल कोई नहीं है, आत्मा आत्मा भाई भाई है। अभी तुम नई बातें सुनते हो, ये कौन आया? उनका कोई अपना मनुष्य का रूप नहीं है। ये तीसरी विशेषता कि पढ़ाने वाला का कोई मनुष्य रूप नहीं है।
तुम जानते हो बेहद का बाप है शिव बाबा, जो इनके द्वारा समझाते हैं। ऐसे नहीं फलाना संन्यासी है, उनकी आत्मा बोलती है, नहीं, मनुष्य का सारा नाम रूप में अटेंशन जाता है ना। दुनिया में तो पढ़ाने वाले के नाम रूप में अटेंशन जाता है। तुम्हारी बुद्धि समझती है यह हमारा बेहद का बाप है, वह शरीर द्वारा हमको अपना वर्षा देते हैं, राजयोग सिखलाते हैं। ये पढ़ाई भी न्यारी निराली आत्माभिमानी बनने की और राजयोग की, जिससे हमें वर्षा प्राप्त होता है। यह है सबका बाप, यह है सबका बाप, सर्व का पतित पावन, सिर्फ मनुष्य का नहीं, पांच तत्वों का भी, क्योंकि बाप पांच तत्वों को भी पावन बनाते हैं। तो इसीलिए बाबा कहे ये सर्व का पतित पावन बाप है, जो सिर्फ मनुष्य को नहीं, प्रकृति के पांच तत्वों को भी पावन बनाते हैं। सर्व की सदगति करने वाला है ऊंचे ते ऊंचा बाप, सृष्टि में महिमा करने लायक तो एक बाप ही है, दूसरा ना कोई। न ब्रह्मा विष्णु शंकर की महिमा कर सकते हैं। उनका बर्थडे मनाकर क्या करेंगे? लक्ष्मी नारायण जिसका कंबाइंड रूप विष्णु है, अभी वह कहाँ है? लक्ष्मी नारायण पुनर्जन्म लेते लेते अभी अंतिम जन्म में है। फिर शिव बाबा लायक बना रहे हैं। सर्व का सदगति दाता वह एक ही है, महिमा भी एक की है। उस पतित पावन बिगर देखो सृष्टि का क्या हाल हो गया है। दुनिया कहाँ से कहाँ पहुंच गई है, एकदम अधोगति में। कृष्ण के भक्तों से पूछो राधे कृष्ण कहाँ है, तो कहेंगे सर्वव्यापी है। राधे के पुजारी कहेंगे राधे ही राधे हैं। हनुमान के पुजारी कहेंगे जिधर देखो हनुमान ही हनुमान है। परंतु नहीं, बाप अपनी महिमा तो नहीं करेंगे, अपने पाठ से सिद्ध करते हैं। बाबा अपने पाठ से सिद्ध करते हैं और कोई की महिमा गाई नहीं जा सकती।
लक्ष्मी नारायण ही राजाई करते हैं, छोटेपन में राधे कृष्ण है, वह तो है प्रारब्ध, तो उनकी महिमा क्या करेंगे? ब्रह्मा की भी महिमा नहीं, विष्णु की भी कोई महिमा नहीं, महिमा तो एक की ही है, उनको ही पतित पावन कहा जाता है। अभी तुम बच्चे जानते हो कि विष्णु कौन है। विष्णु को स्वदर्शन चक्र सूक्ष्म वतन में क्यों दिखाते हैं? हाँ, विष्णु को स्वदर्शन चक्र सूक्ष्म वतन में क्यों दिखाते हैं? मनुष्य को तो जास्ती भुजा होती नहीं, सूक्ष्म वतन में भी चार भुजा दिखाई है। प्रवृत्ति मार्ग की, बाबा कहे वास्तव में ये चार भुजा अर्थात प्रवृत्ति मार्ग को सिद्ध करने के लिए। बाप कहते हैं मीठे बच्चे, अब तुम जान गए हो। क्या जान गए हो? चौरासी जन्म हम कैसे लेते हैं। तुम्हारा गृहस्थ व्यवहार पवित्र था, मंदिरों में जाकर गाते हैं ना, सर्वगुण संपन्न तुम मात पिता। अब यह महिमा फिर रॉन्ग हो जाती है कि मंदिरों में जाकर के जिसने चौरासी जन्म पूरे लिए ऐसे गृहस्थ व्यवहार वाले पवित्र लोगों के सामने जाके गाते हैं सर्वगुण संपन्न, फिर कहेंगे तुम मात पिता। अब यह महिमा फिर रॉन्ग हो जाती है। यह महिमा है सिर्फ एक की, तुम मात पिता, ये महिमा है सिर्फ एक की, देवताओं की नहीं है। जो कुछ महिमा है सो एक की, वह है परम पिता परम आत्मा, परम बाप परम टीचर परम सतगुरु। अकाल कहते हैं ना, उनको याद करते हैं, वही अकाल मूरत है। शिव बाबा को बैल पर दिखाते हैं, वह फिर अकाल तख्त दिखाते हैं। अब यह तो कोई को पता नहीं है शिव बाबा क्या है। मंदिर में जो रखते हैं वह उनका अंश है, वह तो है ज्ञान सागर पतित पावन, उनको तो मनुष्य का तन चाहिए ना। तुम बच्चे जानते हो कि उनका तख्त ये ब्रह्मा ही है। धर्म स्थापकों की क्या महिमा है? वह तो सिर्फ आकर धर्म स्थापन करते हैं, वह कोई जीवन मुक्ति नहीं देते। मनुष्य कहते हैं मोक्ष मिले, फिर आए ही नहीं। वह धर्म स्थापक तो अपने धर्म वालों को नीचे ले आने के निमित्त बनते हैं, उनको तो आकर अपना धर्म स्थापन करना है, तो वो तो आत्माओं को और ही ऊपर से नीचे ले आते हैं। लेकिन इस पढ़ाई से हम सदगति को प्राप्त करते हैं।
तो बाबा कहे उनको तो आकर अपना धर्म स्थापन करना है, ड्रामा का पार्ट है। जो भी आते हैं उनको पुनर्जन्म लेना ही है। यह तो स्थापना बाप करते हैं, वह सबका पतित पावन है और कोई पावन नहीं बनाते हैं। वह तो आते हैं, अपना अपना पार्ट बजाते हैं। सतो रजो तमो में आना ही है। उन्होंने धर्म स्थापन किया, बस जो शिक्षा दी फिर उसके शास्त्र बने। जो धर्म स्थापन करते हैं उनको फिर पालना जरूर करनी है, वापस कोई जाता नहीं। सभी इस समय भिन्न भिन्न नाम रूप में यहाँ पतित दुनिया में है। पहले नंबर में लक्ष्मी नारायण देखो, वह भी अब यहाँ है। प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा ब्राह्मण रचते हैं, फिर यह जाकर राधे कृष्ण बनेंगे। जब तक शिव बाबा न आए तब तक कोई पावन बन न सके। बलिहारी उस एक की ही है, उनकी ही महिमा है। कहते भी है शिवाय नमः, तुम मात पिता हम बालक तेरे, सब याद करते हैं। सबसे जास्ती महिमा किसकी है? बाबा कहे सबसे जास्ती महिमा उस बाप की ही है। पुकारते भी है ओ गॉड फादर, बाप को ही पुकारते हैं। यह नाटक बना हुआ है। जब सृष्टि पुरानी होती है तब बाप आते हैं। मूल वतन, सूक्ष्म वतन, स्थूल वतन, तीनों लोकों का ज्ञान देते हैं। ज्ञान एक ही बार मिलता है, उनको ज्ञान का सागर कहा जाता है। बाकी बाबा कहे उनको ज्ञान का सागर कहा जाता है। बाकी वह सूर्य चांद आदि तो बेहद मांडवे की रोशनी देने वाली बत्तियां हैं। वह रात वह दिन यह मांडवे की बत्तियां हैं। ऐसे नहीं कि सूर्य देवताएं नमः कहेंगे, नहीं, देवताएं तो ब्रह्मा विष्णु शंकर है। कोई मूल वतन से आत्माएं यहाँ आती है तो सीधा गर्भ में जाती है, सूक्ष्म वतन में नहीं जाती। सीधा सतयुग में आएगी गर्भ महल में। वहां तो कोई पाप कर्म होते नहीं। यहाँ पाप करते हैं तब त्राही त्राही करते हैं। धर्मराज हमें बाहर निकालो, फिर हम पाप नहीं करेंगे, ऐसे प्रॉमिस करते हैं। बाहर निकलने से क्या होता है?
फिर पाप करने लग पड़ते हैं। वहां की वहां रही, यह भी ड्रामा में है। कहते ना उआ उआ बच्चा रोता है तो वहां की वहां रही और यहाँ की यहाँ, तो यह भी ड्रामा में है। भारत का सबसे बड़ा दुश्मन रावण ही है। द्वापर से लेकर क्या हुआ, द्वापर से लेकर बाबा कहे रावण राज्य शुरू होता है। द्वापर में ही देवी देवताएं वाम मार्ग में जाते हैं, उन्हों का फिर मंदिर है। पुरी में देखो कैसा मंदिर बना हुआ है, अंदर जगन्नाथ की मूर्ति है और बाहर में देवताओं के बड़े गंदे चित्र है। ऐसे ऐसे चित्र मंदिर में नहीं होने चाहिए। तुम तो अभी श्रीमत पर श्रेष्ठ बनने का पुरुषार्थ कर रहे हो। सतयुग आदि में लक्ष्मी नारायण श्रेष्ठ है ना, उन्होंने यह श्रेष्ठ पद कैसे पाया? अब तुम फिर से पढ़ रहे हो। बाप कहते हैं मैं कल्प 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 के संगम युगे फिर से आता हूं, आता ही रहूंगा। फिर से तुम बच्चों को राजयोग सिखाऊंगा। फिर सतो रजो तमो में आना है। तुमको चौरासी जन्म भोगना पड़ता है। जो पहले पहले आते हैं वही चौरासी जन्म भोगते हैं। तो बाबा कहे तुमको चौरासी जन्म भोगना पड़ता है जो पहले पहले आते हैं, सब नहीं भोगते। चौरासी लाख तो है नहीं। मनुष्य को जो कुछ कोई ने कहा बस सत सत कहते रहते हैं। अगर चौरासी लाख जन्म हो तो कल्प की आयु बड़ी हो जाए। बाप कहते हैं चौरासी जन्म है, सो भी देवी देवताओं के जो सतयुग के आरंभ से आते हैं। अच्छा, फिर इस्लामी, बौद्धि, क्रिश्चियन आदि कितने जन्म लेते होंगे? हिसाब है ना। आते तो बहुत है, टाल टालियां हैं। तुम सारे सृष्टि के आदि मध्य अंत को जानते हो। भारत ही पहले नंबर विश्व का मालिक था और कोई धर्म था ही नहीं। अभी उस देवी देवता धर्म की टांग है नहीं। बाबा कहे अभी उस देवी देवता धर्म की टांग है नहीं, उनका शास्त्र भी नहीं है। यह गीता आदि शास्त्र फिर बनेंगे। ऐसे नहीं तुम जो सच्ची गीता बनाते हो वो होगी, निकलेगी फिर भी वही गीता।
भक्ति मार्ग के लिए तो सब चाहिए ना। ब्रह्मा द्वारा समझाते हैं बच्चों को। हाँ, बाबा ब्रह्मा द्वारा समझाते हैं बच्चों को। अब बरोबर ब्रह्मा द्वारा भगवान की प्राप्ति होती है। बाबा कहते हैं ये सब है भक्ति मार्ग। दुनिया में तो सब है भक्ति मार्ग। मेरी प्राप्ति तब होती है, कब? शिव बाबा की प्राप्ति तब होती है जब मैं यहाँ आता हूँ भारत में। तो बाबा कहे मेरी प्राप्ति तब होती है जब मैं यहाँ आता हूँ भारत में। भारत ही अविनाशी खंड है। भारत ही कितना शाहूकार था। सोमनाथ का मंदिर कितना बड़ा है, सब लूट ले गए। बिरला के पास बहुत पैसे हैं तो कितने बड़े मंदिर बनाए हैं। बाप कितना अच्छी रीति समझाते हैं, यह और कोई समझा न सके। ज्ञान सागर बाप जब बच्चों को समझाते हैं तब बच्चे समझ जाते हैं ये कौन पढ़ाते हैं। यह कोई संन्यासी नहीं, उनका नाम ही है शिव। सब आत्माएं उनके बच्चे हैं, उन्हों के शरीरों के नाम बदलते रहते हैं, इनका नाम ही है एक। कहते हैं मेरा कोई दूसरा नाम नहीं है। तुम तो जन्म मरण में आते हो, देह अभिमानी भी बनते हो। मैं कभी देह अभिमानी नहीं बनता हूँ। बाबा कहे मैं कभी भी देह अभिमानी नहीं बनता हूँ। भले देह में आता हूँ लेकिन देह अभिमानी नहीं बनता। बाप है ही फॉर एवर देही अभिमानी, क्योंकि पुनर्जन्म में नहीं आते हैं। शिवरात्रि मनाते हो ना, परंतु रात्रि का अर्थ कुछ भी समझ नहीं सकते हैं। कितनी भूले हैं। अभी है रात, फिर दिन होना है। अब कल्प का अंत अर्थात रात हुई है। अब कल्प का अंत अर्थात रात हुई है। सतयुग त्रेता है दिन, द्वापर कलयुग है रात। मुझे आना ही है संगम पर। यह है बेहद की रात और दिन। भगवान वाच समझाते हो, यह वेला मुख्य है। भगवान वाच बाबा हम बच्चों को समझाते हैं, यह वेला मुख्य है, परंतु शिव बाबा की वेला नहीं ले सकते। वह कब आते हैं पता थोड़ी लगता। तो यह है बेहद की रात और दिन।
इसको कल्प का संगम कहेंगे। बर्थडे भी अगर मनाते हैं तो एक का। शिव बाबा आते हैं फिर चले जाते हैं, उनका न जन्म है और न ही मौत है। कहेंगे बाबा चला गया। यह खेल है। बाप बैठ समझाते हैं, गाते भी है, रास्ते चलते ब्राह्मण फंस गया। इस बाबा को थोड़ी पता था, अचानक प्रवेशता हो गई, पहले थोड़ी मालूम पड़ता है, धीरे धीरे मालूम पड़ता है कि यह बाबा का काम है। इस ज्ञान यज्ञ से विनाश ज्वाला प्रज्वलित होनी है। बेहद के यज्ञ में बेहद की सामग्री स्वाहा होनी है। बेहद के बाप का यह यज्ञ है। इनके बाद फिर कोई यज्ञ नहीं रचा जाता। भक्ति मार्ग ही खलास हो जाता है। इस महाविनाश में सब खत्म हो जाता तो भक्ति मार्ग भी खलास हो जाता। यह नॉलेज बुद्धि में रखनी चाहिए। पढ़ाई पढ़ने के लिए आना पड़े, थोड़ी दिक्कत तकलीफ होती है। मनुष्य पढ़ने के लिए भारत से लंदन अमेरिका भी जाते हैं। यह तो क्या है? बाप कहते हैं मैं कल्प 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 के संगम युगे युगे परमधाम से पढ़ाने के लिए आता हूं। तो बच्चों को कितना कदर होना चाहिए। आगे चलकर तुम्हारे स्कूल गली गली में बनेंगे, नहीं तो सब पढ़ेंगे कैसे? बाबा का परिचय सबको मिलना चाहिए। बाप को जरूर जानेंगे। अंत से पहले बाबा कहे बाप को जरूर जानेंगे। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सार है पहली पॉइंट, श्रीमत पर सदा श्रेष्ठ बनने का पुरुषार्थ करना है। पढ़ाई के लिए बहाना नहीं देना है, पढ़ाई पढ़नी जरूर है। दूसरी पॉइंट, जैसे आदि में पवित्र गृहस्थ आश्रम था सतयुग में, ऐसे अभी अपना पवित्र गृहस्थ आश्रम बनाना है। बलिहारी एक बाप की है, उसका ही गुणगान करना है। आज का बाबा का मधुर वरदान हम बच्चों के प्रति है, हर खजाने को स्वप्रति और सर्वप्रति कार्य में लगाने वाले अनुभवी मूरत भव।
हर खजाने को स्वप्रति और सर्व प्रति कार्य में लगाने वाले अनुभवी मूर्त भव। समाने की शक्ति को धारण कर, समाने की शक्ति को धारण कर सर्व खजानों से संपन्न बन, उन्हें स्व के कार्य में अथवा अन्य की सेवा के कार्य में यूज करो। खजानों को यूज करने से अनुभवी मूर्त बनते जाएंगे। सुनना, समाना और समय पर कार्य में लगाना, इसी विधि से अनुभव की अथॉरिटी बन सकते हो। जैसे सुनना अच्छा लगता है, पॉइंट बड़ी अच्छी शक्तिशाली है, ऐसे उसे यूज करके शक्तिशाली विजयी बन जाओ, तब कहेंगे अनुभवी मूर्त। आज का स्लोगन है, गुणवान उसे कहा जाता जो ग्लानि करने वालों को भी गुणमाला पहनाता चले। बहुत सुंदर बात बाबा ने कही, गुणवान उसे कहा जाता जो ग्लानि करने वालों को भी गुणमाला पहनाता चले। अच्छा, ओम शांति।